दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, महाराष्ट्र में 20 तारीख को चुनाव होने जा रहे हैं, लेकिन इस बार हरियाणा चुनाव जैसा उत्साह विपक्षी गठबंधन या कांग्रेस में नज़र नहीं आ रहा है। या इसको यूं भी कह सकते हैं कि हरियाणा में कांग्रेस की हार की छाया महाराष्ट्र में कांग्रेस नीत इंडिया गठबंधन पर भी पड़ती नजर आ रही है। यदि हरियाणा में कांग्रेस जीतती तो महाराष्ट्र में उनका पॉजिटिव असर पड़ता, लेकिन कांग्रेस के हरियाणा में अप्रत्याशित हार से महाराष्ट्र में भी किसी हद तक इंडिया गठबंधन का मनोबल थोड़ा कम दिख रहा है। और हालांकि कुछ सोशल मीडिया में ऐसे ग्रुप या मीडिया ग्रुप जो इंडिया गठबंधन या कांग्रेस का साथ दिखाई देते हैं, नज़र आते हैं, उनकी माने तो महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन साफ चुनाव जीतने जा रहा है। लेकिन अभी एक ताज़ा सर्वे आया है। आप जानते हैं कि महाराष्ट्र में विधानसभा की कुल 288 सीटें हैं और इन 288 सभा जो 288 जो सीटें हैं, इनमें जो एक खासी खासा ऐसा गठबंधन मैट्राइज सर्वे ने चुनावी सर्वे कराया है, जिसको काफ़ी हद तक सही मानकर चल रहे हैं। यदि हम मैट्राइज गठबंधन सर्वे के सही मान लें तो उस सर्वे के अनुसार महायुति या, या एनडीए को 145 से 165 सीट दी जा रही है और दूसरी तरफ महाविकास अघाड़ी या इंडिया गठबंधन को 106 से 126 सीट मात्र दी जा रही है और अन्य को 0 से 5 सीटें। तो इस लिहाज से तो इंडिया गठबंधन की लुटिया कहीं महाराष्ट्र में भी ना डूब जाए, ऐसे संकेत मिल रहे हैं। दोस्तों, यहां मैं एक बात और कह देना चाहता हूं कि यदि महाराष्ट्र में हरियाणा जैसे चुनाव परिणाम आए और वायनाड में प्रियंका गांधी हार गईं, जिसकी की संभावना बहुत कम है, लेकिन फिर भी कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र में यदि इंडिया गठबंधन चुनाव हार गया, वायनाड में प्रियंका गांधी चुनाव हार गई, तो दोस्तों इंडिया गठबंधन या विपक्षी गठबंधन की स्थिति 2014 या 2019 के लोकसभा चुनावों जैसी हो सकती है। यानी एक बार से एक बार फिर इंडिया गठबंधन जो राहुल गांधी की दो भारत जोड़ो यात्राओं से उठ खड़ा हुआ था और कांग्रेस को भी लगभग लोकसभा चुनावों में लगभग दोगुनी सीटें मिली थीं, और महाराष्ट्र में भी दोस्तों 48 में से इंडिया गठबंधन 30 सीटें जीतने में कामयाब रहा था और जबकि एनडीए को मात्र 17 सीटें ही मिल पाई थी और एक अन्य को मिली थी। इंडिया गठबंधन के सपोर्टर या इंडिया गठबंधन में शामिल जो दल हैं वो तो कह रहे हैं कि हम महाराष्ट्र के जो लोकसभा के चुनाव थे और उसके जो रिजल्ट 2024 के लोकसभा चुनावों में आए और हमने जो वहां पर प्रदर्शन किया, वही प्रदर्शन इंडिया गठबंधन महाराष्ट्र की विधानसभा चुनावों में दोहराएगा। यानी उनके अनुसार महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन की सरकार साफ तौर पर बनने जा रही है।
लेकिन ये जो सर्वे आया है, मैटराइज का सर्वे, इसने मतलब इंडिया गठबंधन की रातों की नींद हराम कर दी है। और दोस्तों, ये माना जा रहा है कि ये जो ऐसे समय पर जो सर्वे आया है, ये इंडिया गठबंधन के मनोबल को तोड़ने के लिए लाया गया है और जानबूझकर इसमें इंडिया गठबंधन को कमजोर और हारता दिखाई दिखाया जा रहा है, जबकि इंडिया गठबंधन में शामिल सभी विपक्षी दल ये दावा कर रहे हैं कि हरियाणा की बात और थी और महाराष्ट्र की बात और है, और महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन की जीत तय है। तो दोस्तों, देखते हैं कि महाराष्ट्र में क्या होता है, वायनाड में क्या होता है। महाराष्ट्र में हरियाणा के चुनाव परिणाम दोहराए जाते हैं या नहीं, या महाराष्ट्र में इंडिया गठबंधन जीतकर आने वाले विधानसभा चुनावों के लिए एक मिसाल बनेगा। और जहां एनडीए प्रियंका गांधी को वायनाड में कड़ी टक्कर देने की संभावनाएं जता रहा है और ये भी दावा किया जा रहा है कि हम इस बार प्रियंका गांधी को वायनाड में हरा के रहेंगे, वहीं दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन और कांग्रेस का दावा है कि वायनाड में तो प्रियंका गांधी की जीत तय हो चुकी है, ये गांधी परिवार की सीट है, इसमें तो कोई हार का सवाल ही नहीं है और महाराष्ट्र के चुनाव भी हम जीतने जा रहे हैं। तो दोस्तों, 23 नवंबर को इन चुनावों के परिणाम आने हैं। देखते हैं कि हरियाणा तो नहीं दोहराया जाता महाराष्ट्र में, या जो इस सर्वे में जो दिखाया गया है उसके अनुसार तो चुनाव परिणाम नहीं आते हैं। लेकिन इसमें जो सर्वे दिखाया है उसमें एनडीए गठबंधन को सैंतालीस प्रतिशत सीटें दिखाई गई, वोट प्रतिशत दिखाया गया है, और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन को मात्र इकतालीस प्रतिशत वोट प्रतिशत मिलता दिखाया जा रहा है, जबकि अन्य दलों को 12% वोट प्रतिशत बताया जा रहा है। तो इस सर्वे को माने तो एनडीए साहब चुनाव जीत रहा है और विपक्षी गठबंधन के या इंडिया गठबंधन के दावों को माने तो महाराष्ट्र में लोकसभा चुनाव के जो परिणाम हुए थे वो ही दोहराए जाएंगे और उससे भी बेहतर रिजल्ट, उससे भी ज़्यादा सीटें, उस लिहाज से भी ज़्यादा सीटें और वोट प्रतिशत इंडिया गठबंधन को मिलेगा। तो दोस्तों देखते हैं किसके दावे दावे में कितना दम है। और यदि हम सर्वो सर्वे की बात करें तो हरियाणा में तो सारे सर्वे, इंडिया भर के सर्वे, दुनिया भर के सर्वे फेल हो गए थे और हरियाणा में स्पष्ट कांग्रेस की जीत बताई जा रही थी। यहाँ तक कि अधिकारी हुड्डा जी के पास पहुंचने लगे थे अपनी अपनी पोस्टिंग के लिए और यहाँ तक कि शैडो मंत्रिमंडल भी बन गया था। हुड्डा जी ने मंत्री मंत्री पद भी बांट दिए थे और सरकार बनने की बस चुनाव पर, सरकार बनने और चुनाव परिणाम निकलने की इंतज़ार किया जा रहा था। लेकिन जैसे ही चुनाव परिणाम निकले, अब उसमें बहुत सारे इफ़ एंड बट हैं, बहुत सारे आरोप कांग्रेस के हैं कि ईवीएम से हमें हराया गया, 20 सीटें हमें वहाँ ईवीएम से हराई गई और भी कई कारण बहुत सारे गिनाए जा रहे हैं इस टाइम हरियाणा में कांग्रेस की हार के। लेकिन दोस्तों हार तो हार है। अब महाराष्ट्र में क्या होता है 23 नवंबर तक आप भी इंतज़ार कीजिए, हम भी इंतज़ार करते हैं। चुनाव परिणाम ना हमारे हाथ में है ना आपके हाथ में है, और चुनाव परिणाम यदि किसी के हाथ में है तो वो है महाराष्ट्र की जनता, महाराष्ट्र के मतदाता और वायनाड की जनता और वायनाड के मतदाता। तो दोस्तों देखते रहिए Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।